Hi guys, welcome back my video. So friend, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे अपने Snapchat का Username change कर सकते हो। जी हाँ गाइस, सो गाइस इस वीडियो में मैं आपको यही सब बताऊंगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दे और मेरे YouTube channel knowledge for learning को सब्सक्राइब जरूर कर दे। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस अब मैं आपको Snapchat ओपन करके बता देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे ये मैंने Snapchat को ओपन कर लिया है। अब मैं यहाँ से आपको Username change करके बता देता हूँ आप कैसे कर सकते हो और इसकी क्या क्या टर्म एंड कंडीशन है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बता देने वाला हूँ। तो गाइस इसके लिए आपको अपने प्रोफाइल वाले आइकन पर टैप करना है। ये मैंने इस पर टैप कर दिया है। ओके, अब गाइस अब मैं आपको कि इसकी टर्म एंड कंडीशन क्या है। गाइस सबसे पहले तो आपको आपका Username कहाँ पे मिलेगा ये मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको प्रोफाइल पे टैप करने के बाद आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे टैप करना है, राइट। यहाँ पे आप टैप करोगे तो यहाँ पे आपकी सारी हिस्ट्री आ जाएगी। सो गाइस यहाँ पे अब आपको करना क्या है, Username change. ओके, तो गाइस Username change करने के लिए कुछ टर्म एंड कंडीशन है जो मैं आपको बता दे रहा हूँ। गाइस आपका जो Username होता है उसको गाइस आप एक साल में सिर्फ एक बार ही चेंज कर सकते हो। ऐसा नहीं गाइस आप इंस्टाग्राम की तरह अपना Username कभी भी और किसी भी समय चेंज कर सकते हो, पर गाइस इसमें अपने Username को सिर्फ एक साल में एक बार ही चेंज कर सकते हो, ठीक है। और दूसरा इसका रूल ये है गाइस कि आपका Snapchat का जो Name होता है वो 15 वर्ड से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। सो गाइस दो इसके रूल्स हो गए। और गाइस एक और इसका कुछ रूल्स हैं वो मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा। तो गाइस हम Username change करते हैं। इसके लिए गाइस आपको करना कुछ नहीं है, बस चेंज Username वाले ऑप्शन पे टैप करना है, राइट। यहाँ पे आप चेंज करोगे तो यहाँ पे एक पेज ओपन होएगा जिसमें लिखा है your user name can only be changed once a year. लिखा है गाइस इसमें कि आप अपने Username को बस एक ईयर में सिर्फ एक बार चेंज कर सकते हो, ठीक है। इसमें यह भी लिखा है कि अभी आपका जो Name इसमें है, जैसे कि मेरा अभी है ना राज सोनी 23, 54 और 25, ये Name मैं दोबारा नहीं रख सकता और ना ही कोई और इसको रख सकता है। तो गाइस ये दो जो रूल है इसके ये मेरे को बता रहा है, तो मैं यहाँ पे मैं कंटिन्यू कर देता हूँ, राइट। तो गाइस यहाँ पे मैं मेरा नया Username टाइप कर देता हूँ जो मेरे को रखना है, राज सोनी 143, जो मेरा इंस्टाग्राम Username यहाँ पे मैंने ये इस पर टाइप किया। तो गाइस ये बोल रहा है ये Name किसी और का है, तो मेरे को क्या थोड़ा डिफरेंट लेना है, ये पहले से किसी और ने रख रखा है। तो गाइस यहाँ पे मैं सोनी में बाय लगा के देखता हूँ कहीं ऐसा हो जाए। तो गाइस ये भी पहले से किसी और ने ले रखा है। तो गाइस यहाँ पे मैं और चेंज करके देखता हूँ। गाइस इसका ये एक रूल है कि इसमें जो सेम Name होते हैं वो दोबारा नहीं हो सकते, आपको कुछ अलग डिफरेंट हटके ही। गाइस मैंने सोचा कि इसमें थोड़ा बड़ा Name लिख देता हूँ मैं, मैंने लिख दिया राज सोनी यूट्यूब वाला। तो गाइस में लिखा आ रहा है user name can not be longer than 15 characters. तो गाइस 15 कैरेक्टर से ज़्यादा मैं यहाँ पे टाइप नहीं कर सकता। तो गाइस कुछ डिफरेंट कुछ यूनिक ही टाइप करना पड़ेगा मेरे को। अब मैं सोचता हूँ क्या टाइप करूँ यहाँ पे, जैसे कि चलो मैं ये वाला करता हूँ। यहाँ पे मैं कर देता हूँ आर सोनी Twenty nine at date of birth लगाता हूँ मेरी, है ना, टू थाउजेंड, हाँ टू थाउजेंड टू ये होता है। तो हाँ गाइस ये हो गया, इसमें लिखा गया Username is free, मतलब ये वाला Username अभी तक किसी ने भी यूज़ नहीं किया है। तो गाइस ये वाला Username मैं लगा लेता हूँ मेरा। तो गाइस यहाँ पे मेरे को करना है नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद गाइस इसकी सबसे बड़ी खासियत गाइस ये कि ये Username change करने से पहले पासवर्ड ज़रूर मांगता है। मतलब ऐसे इंस्टाग्राम में गाइस ये नहीं होता है। आप अपने इंस्टाग्राम का Username बड़ी ही आसानी से चेंज कर सकते हो, साल में कितनी बार करो, दिन में कितनी बार करो, पर गाइस Snapchat का आप साल में सिर्फ एक बार ही कर सकते हैं और इसमें भी आपको पासवर्ड यहाँ पे टाइप करना पड़ता है। तो लोग ऐसे होंगे जिनको अपने Snapchat का पासवर्ड पता होगा और बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको Snapchat का पासवर्ड नहीं पता होगा। तो गाइस मैंने इसकी भी एक वीडियो बना दी है कि आप अपने Snapchat का पासवर्ड कैसे पता लगा सकते हैं गाइस। तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा गाइस, वहाँ से आप क्लिक करके देख लेना कि आप अपने Snapchat का पासवर्ड कैसे पता लगा सकते हैं। और जिनको पता है पासवर्ड, तो गाइस यहाँ पे वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। गाइस यहाँ पे मैंने अपने Snapchat का पासवर्ड कॉपी पेस्ट कर दिया है। सो गाइस यहाँ पे आपको पासवर्ड टाइप करने के बाद यहाँ पे कंफर्म पे टैप करना है। अब आप एक ईयर के बाद ही इसको चेंज कर सकते हो। ओके गाइस, सो गाइस यहाँ से मैं कंटिन्यू पर टैप करता हूँ और गाइस ये मेरा Username जो है वो चेंज हो गया है। You are user name has been updated and successfully once a year, मतलब मैं अब इसको एक साल बाद ही चेंज कर पाऊंगा। तो गाइस यहाँ पे मैं ओके पर टैप करता हूँ।
तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर दे और मेरे YouTube channel knowledge for learning को सब्सक्राइब जरूर कर दे guys. Thank you for watching video.